किसान भाइयों नमस्कार, Malwa Farm में सभी किसान भाइयों का स्वागत है। आज की वीडियो बना रहे हैं तरसेम भाई की मन्नत dairy farm पे। आज नया गाय का स्टॉक इनके पास सेल के लिए अवेलेबल है। काफ़ी भाइयों की डिमांड आ रही थी कि तरसेम भाई की जो गाय है वो उनकी वीडियो आप शेयर करो, क्योंकि इनका जो काम है वो ब्रीड का भी है, क्रॉस का भी है। हर कोई किसान नहीं खरीद सकता कि डेढ़ दो लाख वाली गाय, हर किसी का बजट नहीं होता। तो कोई किसान चाहता है कि साठ सत्तर हज़ार में या फिर अस्सी नब्बे हज़ार में लाख में गाय मिल जाए, तो हर तरह का रेट इनके पास से आपको मिल जाएगा, चाहे तो महंगी गाय खरीदनी है, चाहे कम रेट वाली गाय खरीदनी है। तो फिर आज जो इनकी गाय का रेट है वो हम आपको बताएंगे, कितने दूध की गाय है, कौन से लैक्टेशन की है, और गाय भी चलाकर दिखाएंगे। और स्क्रीन पे नंबर आ रहा है, किसी को अगर कोई भी गाय पसंद आती है या फिर अगर आपने एक गाड़ी का माल खरीदना है तो वो तो आपको डिस्काउंट हो जाएगा। जो वीडियो में रेट बताया जाएगा उससे और भी डिस्काउंट हो जाएगा, चार पाँच हज़ार एक गाय के मगर कम हो जाएगा। तो तरसेम भाई के साथ बात कर लेना फ़ोन पे या फिर व्हाट्सएप पे इनकी गायें देख सकते हो वीडियो कॉल करके। आज की वीडियो शुरू करने से पहले जो भाई Malwa Farm के साथ नहीं जुड़े, Malwa Farm के साथ जरूर जुड़ना। तो चलो इनकी गायें हम आपको दिखाते हैं।
नमस्कार भाई, क्या हाल है?
नमस्कार जी, बढ़िया सर।
अपने dairy farm का नाम और प्रॉपर एड्रेस कहाँ का है?
Dairy farm का नाम सर मन्नत dairy farm, मंडी डबवाली, हरियाणा और Punjab का बॉर्डर है सर।
अपना कंटेक्ट नंबर शेयर कर दीजिए।
कॉन्टैक्ट नंबर सर अपना nine five one eight six zero eight zero eight three, पचानवे एक सौ छियासी जीरो अस्सी तिरासी सर।
सेल के लिए कितनी गायें अवेलेबल हैं?
आज अपने सर आठ दस तो इधर रुकी हुई है, आठ दस तो दूसरी साइड है, तकरीबन अपने पास बीस जानवर आज।
एवरेज रेट क्या रहता है आपका?
एवरेज रेट सर आज अपने पास बात करूँ तो अपने पास साठ हज़ार से लेके डेढ़ दो लाख तक की गाय है सर, क्योंकि हाई Milking भी अपने पास अवेलेबल है और लो Milking भी अपने पास अवेलेबल है।
साठ हज़ार वाली कितना दूध देगी?
वो दे देगी तकरीबन सर बीस लीटर दूध दे देगी।
हाईएस्ट Milking वाली कितने वाली है?
हाईएस्ट जैसे पचास लीटर तक गाय दे देंगे सर। टॉप टॉप क्वालिटी के अपने पास अच्छे से अच्छा बड़ी से बड़ी गाय है आज अपने पास।
किसी गाय की डिलीवरी तो नहीं हुई?
नहीं सर, एक बच, एक गाय की डिलीवरी हो रही है, वो बाहर है, डिलीवरी हो रही है, बाकी सारी प्रेग्नेंट है। किसी के पंद्रह दिन पेंडिंग है, किसी का एक हफ्ता, किसी के पाँच चार दिन, कोई मतलब कि एक दो दिन में ब्याने वाली है सर।
तो पचास लीटर बोल के दोगे, क्या गारंटी होगी?
बिल्कुल सर, निप-, नपवा के भी दे सकते हैं सर। बाकी आपको क्वालिटियाँ बताएगी गाय की, बछड़ियाँ की क्वालिटियाँ, क्योंकि हर टाइम अपनी वीडियो आती रहती है यूट्यूब पे, ठीक है, Malwa Farm पे अपनी वीडियो आती रहती है, कंटिन्यू आती है, ठीक है। आप देखते हो कि कंप्लेंट कितनी आती है तरसेम की या मन्नत dairy farm की कितनी कंप्लेंट आती है, वो आपको हम दिखाते रहते हैं। बाकी एनिमल सर हमारा बताता है, क्योंकि जेन्युइन रेट लेते हैं सर, ऐसा तो नहीं है कि मतलब कि बोलने को बोल देते हैं कि इसको मैं बोल दूँ ये पचास लीटर दे देगी, जब मतलब बोलने का नहीं होता, जो जितना बोलते हैं सर उसमें से एक दो लीटर इधर उधर हो जाता है, वो कोई बड़ी बात नहीं होती, लेकिन जितना बोल दिया दूध सर वहाँ पे आएगा ही आएगा।
क्योंकि केयर में भी थोड़ा सा फ़र्क पड़ जाता है, जहाँ टेम्परेचर का आ गया, जहाँ मतलब कि खाने पीने का आ गया, कोई चीज़ों में, कई चीज़ों में फ़र्क पड़ जाता है, उसी उसी वजह से मतलब कि दो तीन लीटर इधर उधर हो जाता है, अदरवाइज कुछ नहीं होता, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, जितना दूध बोल दिया वो मिलेगी मिलेगा। बाकी आपको एनिमल अच्छा देंगे, यंग एज का एनिमल देंगे, ठीक है, एक अच्छी ब्रीड देंगे आपके पास आगे जाके भी मतलब कि अच्छे बच्चे आएंगे, अच्छी आप ब्रीड रेडी कर सकते हो।
नए किसान भाइयों के लिए कोई मैसेज देना चाहो?
नए किसान भाइयों के लिए सर मैसेज ये है कि जैसे दूध के दाम आपको पता है कि दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है, और यदि डेयरी फार्मिंग की मैं बात करूं तो डेयरी फार्मिंग एक अच्छा धंधा है, ठीक है, आप इससे जुड़ते हैं तो आपको पता ही है कि जैसे आज बड़े बड़े कंपटीशन अच्छे काम चल रहे हैं, ठीक है, उसमें आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट है, ठीक है। तो मैं आप सभी किसानों के लिए और यंग एज के लिए खास करके कहना चाहता हूँ कि आप इस फील्ड में आएँ, ठीक है, इस फील्ड में आके आप एक तो आपका पर्सनल बिजनेस होगा, ठीक है, दूसरी आपको कहीं के मतलब एक अच्छी इनकम आप इनसे ले सकते हो, ठीक है। आ, आगे जाके एक ब्रीड पे काम करोगे तो आपको ब्रीड में अच्छी आपको इनकम और आपका एक अच्छा नाम बनने वाला है सर।
तो आज की गाय चला कर दिखाइए।
जी सर, आपको मैं गाय चला के दिखाता हूँ।
ये गाय कौन से लैक्टेशन में?
सर सेकंड टाइमर बच्चा है सर, ठीक है, क्वालिटी आप देख लो, ठीक, दांतों में सर सिक्स टीथ है, जो चीज़ होगी आप बोल के देंगे सर।
दांतों में?
क्वालिटी आप चेक कर लो गाय की, ठीक है।
दूध क्या रहेगा?
दूध सर इसने 42 लीटर दूध निकाला हुआ है सर फर्स्ट में, ठीक है।
फर्स्ट टाइम में।
गाय आप क्वालिटी आपके सामने कैमरे पे है, कोई भी किसान भाई ऐसे बोल दे कि ये दूध गाय नहीं निकाल सकती, आपको गाय एक फ्री दे देंगे, ठीक है। क्योंकि जो सर इसमें हमारे को उम्मीद है कि 45 से ऊपर चलना है गाय ने, ठीक है।
क्या दूध निकालेगी इस बार पूरा?
बाकी भगवान इसकी आयु लंबी करे, ठीक है। यदि एक अच्छे फार्म पे चलेगी, ठीक है, उम्मीद है कि एक अच्छे फार्म पे जाएगी, वहां जाके दूध आप जही चाहो तो आपको वहां पे जाके आपको लाइव Milking भी करवा देंगे इसकी, ठीक है। क्वालिटियां देखो, इसका रेट का सर रेट तो सर इसका एक सत्तर मांगते हैं सर,
क्या रेट मांग रहे हो इस गाय का? कहाँ तक छोड़ दोगे?
डेढ़ लाख की गाय दे देंगे सर। क्वालिटी देखो गाय की कैसी है, ठीक है। बच्चा हर घर में ऐसा बच्चा रेडी नहीं होता सर, ठीक है। हर एक आदमी बोल देता है कि गाय लेके आए हैं, ठीक है। ये गाय का क्वालिटी देखो सर, फेस की क्वालिटियां, ठीक है, माथा, नोज, ठीक है, स्ट्रेटनेस देख लो, अडर की क्वालिटी देख लो, गैप देख लो आंचलों का, लेग स्कोर देख लो सर, ठीक है। ये क्वालिटी का सारी आप देखो, इसके लिए आपको दाम ज़्यादा नहीं लगेगा सर, ठीक है। हर एक आदमी बोल देता है कि दूध इतना दूध कहाँ से दे, ये गाय दूध देती है, ऐसी गाय आप अपने फार्म में परचेज करो, फिर आपको पता चलता है कि क्या क्या चीज़ें Punjab में है, या आप जो जितना हम बोलते हैं उसके लिए आपको आ, आपको रिजल्ट मिलेंगे। सामने गाय बच्चा दे रही है, ठीक है, इसने फर्स्ट में फोर्टी एट लीटर दूध निकाला हुआ है सर, ठीक है, फुल ब्रीड की है, अभी थोड़ा सा पेन में है गाय, ठीक है, जब पेन से निकल गई, बच्चा निकल गया, आपको मैं सामने आपको दिखाऊंगा गाय की क्वालिटी आप चेक करना कि क्या चीज़ है, ठीक है। गाय आपको और मैं साथ के साथ और गाय की भी चला के दिखाऊंगा आपको।
ये अगली गाय कौन से लैक्टेशन में?
ये भी सर सेकंड टाइमर है सर, सिक्स टीथ है सर।
दांतों में?
क्या दूध रहेगा?
दूसरा उम्मीद है कि थर्टी से ऊपर चलेगी, थर्टी लीटर दूध निकाला हुआ है सर, ठीक है। क्वालिटी आपके सामने।
कितने दिन लेगी अभी?
हाँ जी सर, अभी सर इसके पड़े हैं तकरीबन दस के रोज ले जाएगी सर आराम से।
अभी कितने दिन बाकी है?
अडर की क्वालिटी देख लो, आगे भी देख लो अडर की क्वालिटी और पीछे भी देख लो। थोड़ी सी वजन में हल्की जरूर है, लेकिन दूध के लिए खरी, बिल्कुल खरी गाय है, ठीक है। जितना आपको ये दे देंगे सर, हम एट्टी फाइव में दे देंगे सर, ठीक है, पचासी हज़ार में दे देंगे।
क्या रेट में सेल करनी है? पचासी हज़ार में।
क्वालिटी आप चेक कर लो सर गाय की, ठीक है, हाइट चेक कर लो गाय का, अडर क्वालिटी, आंचलों का गैप, फेस की क्वालिटी, ठीक है, सारी चीज़ें आप नोट करो कि कैसे यंग एज है, ठीक है। सिक्सटी से ऐसे नहीं हो जाता कि जब बुढ़ी होगी, ठीक है, पूरे दांत होने पे थोड़ा सा ऐसा हो जाता है कि गाय उम्र में होगी। सिक्स, सिक्सटी से अभी अभी उठाए है, ठीक है। बोलने को मैं इसको चार दांत भी बोल सकता था, लेकिन जो चीज़ होती है सर हम वही बताते हैं आपको, जेन्युइन रेट मिलेगा आपको, ठीक है। जितना आपने बोल दिया उतने रेट में गाय देने की क्वालिटी आप चेक करो गाय की कैसी क्वालिटी है, वेन्स वगैरह, लेग स्कोर गाय का, हाइट, लंबाई, चौड़ाई, सारी चीज़ जितनी होती है वो आप नोट करा करो। टॉप से टॉप एनिमल हमारे पास है सर, हर टाइम अवेलेबल रहता है, ठीक है। चाहे वो लोकल किसान है, चाहे अपने Punjab के भाई हैं, चाहे Maharashtra के, चाहे Gujarat के, कहीं के भी किसान भाई अपने पास आते हैं, ठीक है। जितना आपको दूध बोल दिया उतना ही दूध मिलेगा, ठीक है। और हर एक चीज़ की अपनी गारंटी रहती है, यहाँ से लेकर कस्टमर के घर तक की गारंटी हम पहले से भी लेके आते हैं और अब भी लेके आएंगे, ठीक है। और आगे आगे आपको एक अच्छे अच्छे एनिमल आपको दिखाने वाले हैं, ठीक है। टॉप से टॉप क्वालिटी की गाय आपके सामने हम पेश करेंगे आज।
ये गाय कौन से लैक्टेशन में है?
सर सेकंड टाइमर है, दांतों में सर चार दांत है ये, ये इसको मैं बोलता हूँ चार दांत, बाकी आपको एज बता रही है, बॉडी वेट बता रहा है, ठीक है, फेस की क्वालिटी, ये चीज़ आपके सामने।
दांतों में। कितने दिन लेगी अभी डिलीवरी के लिए?
अभी सर इसके पंद्रह दिन पड़े हैं सर। हाइट देखो, पहले हाइट चेक करो सर कितनी हाइट है, ठीक है, मेरे कंधे तक आ रही है गाय सर।
क्या दूध रहेगा?
दूसरा इसने थर्टी फाइव से ऊपर ऊपर चली हुई है सर। उम्मीद है कि इस बार फोर्टी को टच करेगी, थर्टी एट थर्टी नाइन लीटर दूध निकालेगी, ठीक है। अभी तो बादी मतलब कि एक आप साइड देखोगे अभी बादी है सर, अभी तो ऑर्डर इसने बहुत निकालना है। अब अभी सर इसका मांगने को तो सर एक तीस मांगते हैं, ठीक है, ये चीज़ें देखो सर, ठीक है, एक लाख तीस हज़ार मांगते हैं, बाकी कोई बात नहीं, मान सम्मान हो जाएगा, चीज़ जेन्युइन है सर, ठीक है, जितना बोल दिया आपको वो चीज़ मिलेगी, ठीक है।
क्या रेट मांग रहे हो?
क्वालिटी आप चेक कर लिया करो सर, गाय के करेक्टर होते हैं जो आपको दूध के बारे में बताएंगे, ठीक है। यंग एज के बच्चे हैं सर सभी, ठीक है। फोर टीथ है, फेस की क्वालिटी आप चेक करो, नोज से देख लो, बॉडी वेट देख लो कितना हाई बॉडी वेट है सर, ठीक है। तकरीबन तकरीबन आठ क्विंटल की गाय होगी सर, ठीक है। पीक लेवल, ठीक है, बहुत अच्छा रहा है पिछले ब्यांत का इसका, ठीक है, क्योंकि हम जो भी एनिमल खरीदते हैं एक अच्छे फार्मों से, एक अच्छे मतलब कि रिकॉर्ड वाले एनिमल खरीदते हैं, ठीक है। पीछे से देखो, अभी आपको कैमरे पे भी आपको किसान भाइयों को जो इसकी जो लूजिंग है वो आपको दिखाई दे रही होगी, ठीक है। और जो क्वालिटी हमने बोल दी वैसी होगी। ये आपके सामने है, मैंने आपको बोला था कि ये गाय मतलब कि बच्चा दे रही है, अभी खड़ी हुई है, तो मैं किसान भाइयों को ऑर्डर दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। इसने थर्ड सॉरी 48 लीटर के तकरीबन इसने दूध दिया हुआ फास्ट फास्ट में, अभी सेकंड टाइमर बच्चा दे रही है, ठीक है। निकालने को तो किसान भाइयों को मैं एक बात और बताना चाहता हूँ कि निकालने को तो बच्चा हम अभी निकाल सकते हैं, लेकिन मैं आज सभी किसानों को बताना चाहता हूँ कि कोई भी गाय जब आप आपकी गाय की डिलीवरी हो रही है, ठीक है, तो डिलीवरी के टाइम गाय को उसका खुद का जोर लगना, बच्चे को बाहर निकालने में उसका खुद का जोर लगना जरूरी होता है। ये आपके किसान भाइयों, मैं आपके काम की बात बता रहा हूँ सभी को, क्योंकि यदि गाय का जोर लगेगा, ठीक है जी, खुद का जोर लगेगा इसका पेट का, तो जो बच्चा देने के बाद जो मैली होती है, ठीक है, जो जेर गलती है, ठीक है, उसको निकालने में इसको एक परसेंट भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। निकालने को तो हम हाथ से अभी इसकी बच्चा निकाल सकते हैं। कोई किसान होंगे कि ऐसे सोचेंगे कि गाय तकलीफ में है, तकलीफ में अभी जो तकलीफ है इसको बाद में एक परसेंट भी तकलीफ नहीं आएगी। मैं आपको इसलिए आपको बता रहा हूँ, नॉलेज दे रहा हूँ कि जब वो बाद में इसकी जेर गालने वाली है उसमें आप इनको कोई भी परेशानी नहीं आएगी, आराम से मतलब ये निकल जाएगी और आराम से ये दूध में इसको तकरीबन 20 दिन लगेंगे, ये पीक लेवल पे अपने पे आ जाएगी। 20 दिन के बाद पीक लेवल, क्वालिटी चेक कर लो सर गाय की कैसी क्वालिटी है, ठीक है। ऐसी ऐसी गाय आप खरीदना चाहते हो तो आप हमारे से कॉन्टैक्ट करिया करो, ठीक है। जितनी गाय आपको बोल दिया, आपको जितनी गाय लेनी है सारी गाय आपको हमारे फार्म पे मिलेगी।
ये गाय कौन से लैक्टेशन में?
ये सर सेकंड टाइम है सर गाय, आज अपने पास एक दो गाय फर्स्ट टाइम है बच्चे, ठीक है, बाकी सारी सेकंड टाइम है, क्योंकि यंग एज ही जाती है सर बाहर, दूर का सफ़र जो मतलब कि तय करती है वो यंग एज की करती है।
दांतों में गाय
दांतों में सर छः दांत है सर।
कितने दिन लेगी अभी?
अभी सर है इसके तकरीबन तकरीबन पंद्रह दिन ले जाएगी आराम से गाय, ठीक है। क्वालिटी आप चेक करो, ठीक है, कलर प्रिंट वगैरह, शाइनिंग, अडर की क्वालिटी, हाइट थोड़ी सी मीडियम है, ठीक है, और अडर बहुत शानदार अडर लगा हुआ है सर।
क्या दूध निकाल देगी गाय?
थर्टी लीटर दूध निकालेगी आराम से।
तीस लीटर।
हाँ सर, आराम से दूध निकाल देगी क्योंकि अभी लूज बहुत है अडर।
फर्स्ट टाइम में क्या दूध किया था?
फर्स्ट टाइम इसने ट्वेंटी एट लीटर दूध निकाला हुआ है सर, ठीक है। अडर की क्वालिटी देख लो कितना शानदार अडर अभी अभी तो डीले काफ़ी पड़ी है सर, इसने बहुत रेडी होना है सर।
क्या रेट मांग रहे हो उस गाय का?
मांगने को तो हम इसका 95 मांगते हैं, लेकिन 85 में गाय दे देंगे सर, ठीक है। जो लेने देने वाला प्राइस है, किसानों को मैं स्पेशल बोल रहा हूँ, ये लेने देने वाला प्राइस ही है सर, ठीक है, क्योंकि हमारे जो रेट होते हैं वो जेन्युइन होते हैं रेट, ठीक है, जेन्युइन रेट होते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि हमने जो बोल दिया उसमें से क्वालिटी देखा करो किसान भाई वो, ठीक है। टाइम से टाइम आप देखोगे दिन प्रतिदिन गाय की जो डिमांड है बढ़ती जा रही है, ठीक है, डिमांड बढ़ती जा रही है, ठीक है। डिमांड के हिसाब से यदि मैं इसका रेट करूँ बोलने को तो मैं इसका एक दस भी बोल सकता हूँ, बीस भी बोल सकता हूँ, लेकिन अपने जेन्युइन प्राइस रहे हैं, ठीक है, हर टाइम। और अपने पास कस्टमर भी भगवान की दया से रहता है, ठीक है, रोज़ की रोज़ मतलब कि पाँच छः गाय दस गाय जाती रहती हैं, ठीक है, क्योंकि अपना जेन्युइन रेट है, जेन्युइन काम है आपके सामने, ठीक है। और क्वालिटियाँ और ब्रीड और दूध की अपनी गारंटी रहती है, जितना बोल दिया आपको मिलेगी, ठीक है। और यंग एज बच्चा है सर, ठीक है, फिटनेस देख लो गाय की कितनी अच्छी फिटनेस है, स्ट्रेटनेस देख लो, अडर की क्वालिटी देख लो कितनी शानदार अडर की क्वालिटी है, ठीक है। काफ़ी लूज पड़ा अभी इसका अडर, ठीक है। ऐसे ऐसे बच्चे आप अपने फार्म में, प्लीज़ मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप यदि पैसा लगा रहे हो तो आप तकरीबन तकरीबन एक अच्छा जानवर एनिमल आप आ, आगे अपने फार्म में डालो, क्योंकि एक अच्छा एनिमल आप अपने फार्म पे लेके जा रहे हो तो आगे जाके भी आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट है, ठीक है। क्योंकि आज आप 2000, 5000, 10000 के पीछे आप देखते हो तो आपको ऐसा लगेगा कि आ, आ, मेरा फ़ायदा हो रहा है, क्योंकि कोई किसान भाई होते हैं कि थोड़े पैसे के कारण वो किसी आ, आ, दूसरे फार्म पे, अदर फार्म पे चले जाते हैं, ठीक है। लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आप पैसे की तरफ मत देखो, ठीक है। आप एक ऐसा सोचा करो कि आपको एक स्टेशन कैसा मिला है, यंग एज के बच्चे कहाँ पे मिलने हैं, ठीक है, तसल्ली वाला जो आपसे तकरीबन मेरे को 2-3 साल हो गए malwa farm के साथ जुड़े हुए, आपके साथ रेगुलर आ रहा हूँ मैं, ठीक है। तो आपका विश्वास होना ज़रूरी है। जिसे आप dairy farm पे आप गाय खरीदते हो तो आपको ये सुनने और समझने वाली बातें हैं, क्योंकि आप आगे जाके आपके फार्म पे आपको कभी लॉस नहीं होगा, ठीक है। एक अच्छे एनिमल आप आगे परचेज करोगे तो आपको उसमें प्रॉफिट ही प्रॉफिट है, क्योंकि आप कई बार होता है कि आप पैसा या आप कहे सोच लेते हो कि दूर ज़्यादा है या दूरी ज़्यादा है, ये चीज़ें नहीं होती, ठीक है। आप जो आ, आप dairy farm का काम कर रहे हो, दूध का काम कर रहे हो, तो आप ऐसा सोचा करो कि हमारे को जो मेन क्या होता है, फार्म का मेन क्या होता है, फार्म का मेन होता है कि यंग एज के बच्चे, आपको एनिमल अच्छा मिलना चाहिए, वो आपको एनिमल आपको अच्छा कहाँ पे मिल रहा है वो आप देखा करो, ठीक है। आप फिर ही आगे जाके आपका फार्म सक्सेस होगा। और क्वालिटियाँ, ब्रीड, सारी चीज़ आपके सामने होती है, जितना हम बोलते हैं सर उतना ही निकलता है, ठीक है। और आगे जाके आपको अच्छी से से एनिमल आपको परचेज करवाएंगे, ठीक है। बाकी आपको नॉलेज की वीडियो भी आपके साथ शेयर करते रहते हैं कि क्या-क्या फार्म पे क्या-क्या होना ज़रूरी है, ठीक है, और कैसी कैसी बातों का ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। जैसे आज मैंने गाय के बारे में बताया है कि जो गाय कब जब भी बच्चा देती है तो उसका जोर लगना, जैसे अभी ये जोर लगा रही है गाय, ठीक है किसान भाइयों, ये यदि जितना अपना जोर लगाएगी उतना इसके लिए बेटर है, क्योंकि ये जोर लगाएगी तो इसकी मैली आराम से गल जाएगी, ठीक है। अभी इसको 5 से 6 मिनट में इसकी डिलीवरी हो जाएगी, ठीक है। ऐसे एनिमल यदि आप ये एनिमल भी खरीदना चाहते हो तो आपके लिए हर टाइम अपने पास 15-20 एनिमल हमारे पास रहते हैं, ठीक है। कॉन्टैक्ट करो nine five one eight six zero eight zero eight three, ठीक है। और एड्रेस मंडी डबवाली है। हर टाइम 15-20 एनिमल हमारे पास रहते हैं, मिलेगी। आप एक अच्छे dairy farm पे आप विजिट करो, ठीक है। और सारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।